तो apparent depth या apparent height का calculation कैसे किया जाता है, दोनों में difference क्या है, वो मैं, अब calculation के तरू तुमको समझा रहा हूँ, देखो, अगर ये fish है, अगर इसको object consider किया जाए पहले case में, और ये जो chill है, मालो कोई bird है, उसको observer consider किया जाए, ये case number one है, दूसरे case में, जो fish है, उसको observer consider हम कर लेते हैं, और ये जो bird है, उसको object consider कर लेते हैं, तो दो अलग-अलग scenario है, तो इस case में, मैंने क्या बताया था, object जिस medium में रहता है, वो medium mu i होता है, और observer जिस medium में रहता है, वो mu r होता है, correct है, तो इस case में, पहले case में, mu i की value क्या होगी, mu w के बराबर होगी, water के refractive index के, so water का refractive index हम माल लेते हैं, 4 by 3 है, थोड़ी देर के लिए, 4 by 3 का मतलब 1.33 होता है, ठीक है, और mu r का मतलब, air का refractive index, जिसकी value, वन के round होती है, वन के बराबर होती है, ठीक है, तो अब अगर हम apparent depth का formula लगा है, d dash is equal to d upon mu i r, अगर मैं ये कहूं कि object 100 meter, थोड़ी देर के लिए समझने के माल लेते हैं, 100 meter नहीं, 10 meter माल लेते हैं, चलो, 10 meter जो पानी का जो surface है, उसके नीचे है, पानी के surface से 10 meter नीचे है, चीक है, correct है, तो ये d की value है, observer को क्या लगेगा, कितने distance पे ये fish है, तो उसके लिए आपको calculation करना पड़ेगा, mu i r की value निकालनी पड़ेगी, mu i r की value कितनी ह y upon mu r, mu i की value कितनी है, mu i की value है, mu w के बराबर, यानि 1.33 या 4 by 3 upon mu r की value कितनी है, 1 है, यानि ultimately 4 by 3 ही हुआ, तो यानि ये 4 by 3 होगा, उपर जाएगा ये, 3 by 4 हो जाएगा, into 10, ये कितना हुआ, d dash, d dash कितना होगा, 3 by 4, 0.75 होता है, into 10, 0.7, 7.5 meter हो गया, यानि observer को ये जो fish है, ये 10 meter पे नहीं दिखेगी, surface से, 7.5 meter की height पे दिखेगी, लगेगी, की उपर है थोड़ी सी, ठीक है, 7.5, तो actual depth थी, इस fish की 10 meter, और अब दिख रही है observer को 7.5 meter पे, तो shift कितना हुआ, 2.75 का, तो जो apparent shift होता है, ध्यान देना, apparent shift होता है, वो होता है, real depth, minus apparent depth, तो real depth है, d minus d dash, इसका ये मतलब है, d minus d dash की value क्या है, d upon muir, यानि apparent shift हो गया, 1 minus 1 upon muir के बराबर हुआ, apparent shift, और इसी की value होती है, 2.5, अभी जो example हम लोगों ने रिकिया है, उसमें apparent shift की value, 2.5 meter होगी, और real depth कितनी है, 10 meter, apparent depth कितनी है, 7.5 meter, और apparent shift कितना है, 2.5 meter, correct, ये पहले example में होगी है, अब दूसरे example में कहते हैं, ये मानलो, ये bird, जो है, surface से 10 meter की height पे है, कितना 10 meter की height पे ये bird है, पानी के surface से, अब बताओ, क्योंकि object जिस medium में है, उसको mu i कहते हैं, वो है mu a, यानि air का refractive index, उसकी value 1 होती है, और जिस medium में observer होता है, वो होता है, mu r, यानि mu of w, उसकी value 4 by 3 है, अब formula लगाते है, d dash, ठीक है is equal to, अब इसको depth ना कहके height के context में बोलेंगे, apparent depth नहीं बोलेंगे, अब इसको apparent height h dash is equal to h upon mu i r, h dash क्या है, apparent height, h क्या है, real height, और mu i r तो वही है, context आपका, अब देखो, इस case में mu i r की value कितनी होगी, mu i r is equal to mu i upon mu r, mu i की value कितनी है, 1, mu i की value कितनी है, 1, और mu i r की value कितनी है, 4 by 3, तो ये कितना हो गया, 3 by 4 हुआ, mu i r की value, या रखते हैं, तो h dash is equal to, और real height कितनी है, 10 meter, तो 10 upon 3 by 4, 4 उपर जाएगा, 4 by 3 into 10, कितना आएगा, 40 by 3, 40 by 3 कितना आता है, 40 by 3, h dash is equal to, 13.33 meter, कितना आएगा, 13.33 meter आएगा, apparent height होगी 13.33 meter, करेक्ट है, point याद रहेगा, तो apparent shift कितना हुआ, 3.33 meter, apparent shift हुआ, 3.33 meter, तो real height थी 10 meter, apparent height आई, 13.33 meter, और apparent shift जो हुआ, 3.33 meter हुआ, तो दोनों cases में, scenario अलग हैं, आपको ये ध्यान रखना है, दोनों cases में, कि object किदर है, जिस medium में object होगा, वो medium mu i कहा जाएगा, अगर ये बात अगर तुमने याद रख ली ना, तो ये इस तरह के question एकदम आसान हो जाते हैं, simple हो जाते हैं, बच्चे जादातर गल्ती इसी, इन्ही दो चीज़ों में करते हैं, mu i और mu r में, वो 1, 2 लिखने लगते हैं, 1, 2 में आप याद नहीं कर पाओगे कि कौन सा medium 1 रखेंगे, कौन सा medium 2 रखेंगे, अगर आपको ये formula याद है, apparent depth वाला, d dash is equal to d upon mu i r, यहाँ पर भी वही formula है, बस h और d का फर्क तो है, बाकी formula में देखो कोई फर्क नहीं है, mu i r denominator में रहना ही रहना है, तो आपको mu i अगर confirm कर लिया आपने, कि object कहां है, वो medium mu i है, observer जहां है, वो medium mu r है, तो आपसे इस question में, इस तरह के जितने question है न, उनमें कभी कोई गलती नहीं होगी.